हेलो, नमस्कार। Welcome to Inculcate Learning. Educational management की सीरीज जो हमारी चल रही है उसमें आज हम बात करेंगे role of headmaster या role of principal की। सो headmaster और Principal काम जो है इनके सेम रहेंगे। Headmaster हम जो है प्राइमरी और अपर प्राइमरी लेवल पे बोल देते हैं, यानी हम एट्थ तक के स्कूल्स में बात कर सकते हैं कि हमारे पास headmaster होगा। अगर हम सेकेंडरी स्कूल की या सीनियर सेकेंडरी स्कूल की बात कर रहे हैं जहाँ टेंथ और ट्वेल्थ तक की क्लासेस हैं, वहाँ पे हम उसको Principal बोल देते हैं जो कि सब चीज़ों को मैनेज करेंगे। So this is presented by me Ravina. अगर आपको वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लग रही हैं सो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जो आप InculcateLearning को कर सकते हैं। देखिए, Principal और Headmaster के रोल की जब बात आती है तो हमें सीधी सी बात पता है कि वो सारे के सारे स्कूल को मैनेज करते हैं, सब चीज़ों का ध्यान रखते हैं, सब चीज़ें कैसे जो है इम्प्लीमेंट होंगी, कैसे मैनेज होके स्कूल रन करेगा इफेक्टिवली। सो उन सब चीज़ों के ऊपर कौन फोकस करता है? Headmaster या Principal जो है वो फोकस करते हैं। इतना सा पता है। लेकिन जब हम Education के फील्ड में पढ़ रहे हैं या मान लीजिए हमें थियोरेटिकल एग्जाम देना पड़ गया या हमें चीज़ों को समझना है कि बुक्स में कैसे लिखी होंगी चीज़ें, सो वो जो है वो आपको इस वीडियो में आज देखने को मिल जाएगा कि आप जो है अगर थियोरेटिकल एग्जाम है तो कैसे मेंशन करेंगे चीज़ों को, या फिर आपके पास जो है educational management का क्वेश्चन आता है और तो किस तरीके की वर्डिंग्स आपको वहां देखने को मिल सकती है। ठीक है जी। Role of headmaster और Principal की हम कंप्लीट वीडियो में आज बात करने वाले हैं डिटेल में। सो Principal ऑब्वियसली एक मेजर कंपोनेंट हो गए स्कूल मैनेजमेंट की जब हम बात करेंगे, क्योंकि स्कूल को मैनेज करने का सबसे बड़ा जिम्मा किसके ऊपर होता है या रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है, वो Principal की होती है। ठीक है। So on his ability and skill, personality and professional competence largely depends on the tone and efficiency of the school. So school का जो लुक है या जो स्कूल में किस तरीके की चीजें चल रही हैं, प्रोफेशनली स्कूल कैसे रन कर रहा है, वो सारी की सारी चीजें किसकी झलक होती हैं, वो Principal की एक एबिलिटी, उनकी स्किल, उनकी पर्सनालिटी जो है हम स्कूल के उसमें देख सकते हैं कि स्कूल कैसे चल रहा है। ठीक है, क्योंकि Principal किस हिसाब से चलाएगा स्कूल वैसे ही चलेगा। और Principal की पर्सनालिटी, Principal की प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस, Principal की स्किल्स, उनकी स्कूल को रन करने की एबिलिटी, वो सारी चीजें किसको इफेक्ट करेंगी, स्कूल की एफिशिएंसी को इफेक्ट करेंगी, अफेक्ट। ठीक है, सो वो चीजें हम इसमें क्या बताया गया है कि स्कूल का जो लुक होगा या रवैया होगा देखने का, जो हमारा, जो हमें दिख रही हैं चीजें कि स्कूल कैसे चल रहा है, सो वो सारा का सारा किसकी झलक होगी, वो Principal की पर्सनालिटी की झलक होगी। ठीक है जी। Schools are good और बैड इन हेल्दी और unhealthy mental, moral and physical condition, flourishing और perishing as the principal is capable. तो स्कूल किसी भी तरीके का हो सकता है, तो स्कूल जो है वो किस तरीके का दिखेगा, जिसका जिस तरीके का Principal की कैपेबिलिटी होगी। सो Principal कितना कैपेबल है वो हम स्कूल के बेसिस पे या स्कूल के हालात के बेसिस पे पता कर सकते हैं। School rise to fame or sink to obscurity as greater or lesser principals have charge of them.
सो principal जो है वो डिसाइड करेंगे, या Principal का रवैया, Principal का बिहेवियर, Principal कैसे काम करवा रहे हैं, कैसे मैनेज कर रहे हैं स्कूल को, उससे पता चलेगा कि स्कूल जो है वो कितना फेमस है या स्कूल जो है वो कितना डाउन जा रहा है। ठीक है जी। सो ओवरऑल हमें ये पता चल गया इस स्लाइड से कि स्कूल जो है वो जिस तरीके का दिख रहा है हमें, या स्कूल के जिस की कितना फेमस है, या कितन कैसी पढ़ाई हो रही है वहाँ पे, या चीज़ें कैसे मैनेज हो रही है वहाँ पे, कैसे एक्टिविटीज़ हो रही है वहाँ पे, सो वो सारी की सारी Principal की झलक है, क्योंकि सारी की सारी चीज़ें Principal मैनेज करते हैं। सो रोल तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, ये हमें पता चल गया। ठीक है, लेकिन अगर हम मेजर रोल की बात करें, सो मेजर रोल क्या रहेगा Principal का स्कूल के लिए? लीडरशिप बिहेवियर, क्योंकि उन्हें लीड करना है सब लोगों को, और आपको पता होना चाहिए कि लीडरशिप, लीडर में और बॉस में क्या फर्क है, क्योंकि बॉस जो है वो कुछ तरीकों में ऑटोक्रेटिक हो सकता है, लेकिन लीडर जो है वो हमेशा डेमोक्रेटिक बिहेवियर जो है वो रखेगा। सो लीडरशिप बिहेवियर जो है वो रोल है कि आप एक लीडर की तरह बिहेव करेंगे, ना कि एक ऑटोक्रेट की तरह। Alert to the forces of environment, selection of goals, knowledge and professional training, loving the teachers, students and parents, sound attitude towards life, winning of faith, supervision of each teacher's work and right delegation of authority. Overall आपको यहाँ पे इन वर्डिंग्स में ये पता चल रहा होगा कि स्कूल को इफेक्टिवली रन करवाना है, जिसके लिए लीडरशिप क्वालिटी की जरूरत पड़ेगी। आपको गोल्स, ऑब्जेक्टिव्स जो है वो निर्धारित करने पड़ेंगे, सेलेक्ट करने पड़ेंगे कि क्या गोल्स होने चाहिए। जो आपका एनवायरनमेंट है, एक टीचिंग Learning एनवायरनमेंट बेटर हो, उसके बाद टीचर्स, स्टूडेंट्स और पेरेंट्स के साथ आपका बिहेवियर बेटर हो, ये सारे के सारे मेजर रोल्स हैं Principal के, क्योंकि Principal डील करेगा ना इन सब चीजों से, क्योंकि Principal मोस्ट प्रोबेबली बहुत कम Principal होंगे जो कि टीचर का भी काम करते हो या पढ़ाते हो स्कूल में, ठीक है, वरना वो सारा का सारा काम मैनेजमेंट का ही करते हैं। हाँ जी। सो विनिंग ऑफ फेथ कि ऑब्वियसली सबका फेथ होना जरूरी है Principal में, कि अगर आप उनके पास जाएंगे, आप, आपके पास, आप में फेथ होगा उनके प्रति, तभी तो आप उनके पास जाएंगे कोई प्रॉब्लम लेके, चाहे आप टीचर हैं, चाहे आप स्टूडेंट हैं, चाहे आप पेरेंट हैं, ठीक है। सो वो फेथ होना जरूरी है, लाइफ के प्रति एक पॉजिटिव एटीट्यूड, साउंड एटीट्यूड होना जरूरी है। सो ये सारे के सारे क्या है, रोल हैं, मेजर रोल्स हैं Principal के। मेजर के अलावा अगर हम बेसिक बात करें तो वो एक टीचर का काम करते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन संभालते हैं सारा, प्लानिंग में जो है वो क्या रहेंगे, एक लीडर रहेंगे, प्लान कर, सारी चीजों को प्लान करने में, इंप्लीमेंट करने में, ऑर्गेनाइज करने में, डायरेक्ट करने में और कंट्रोल करने में। सो अगर आप वर्डिंग्स के, के ऊपर ध्यान दें तो ये बेसिक फंक्शन जो है वो हम मान के चलते हैं। ड्यूटीज क्या क्या रहेंगी Principal की, तो ड्यूटीज बहुत सारी होती हैं। अगर जनरल ड्यूटीज की बात करें तो जनरल में तीन कैटेगरी हम डिवाइड कर सकते हैं कि सेशन शुरू होने से पहले क्या ड्यूटीज हैं उनकी, थ्रू आउट द ईयर क्या ड्यूटीज हैं कि पूरा का पूरा साल चल रहा है, लास्ट में जब सेशन एंड होने को होगा या एग्जाम्स होते हैं उस टाइम पे क्या ड्यूटी होती है, ठीक है। कुछ स्पेसिफिक ड्यूटीज हो सकती हैं सुपरविजन को लेके, टीचिंग को लेके, मैनेजमेंट या फिर स्पेशल सर्विसेज को लेके। सो हम इन सबको डिटेल में एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं।
Duties before the commencement of the academic year, यानी जो साल का सेशन जो शुरू होना है उससे पहले की क्या ड्यूटीज रहेंगी। सो, पहले की ड्यूटीज में स्कूल कैलेंडर प्रिपेयर करवाएंगे, उन, उन जो स्कूल कैलेंडर प्रिपेयर होगा उसमें करिकुलर एक्टिविटीज, क्या क्या रेट रहेगा ट्यूशन फीस का, ड्यूरेशन क्या रहेगी किसी भी क्लास पीरियड की, या हॉलीडेज की लिस्ट क्या रहेगी, या किस तरीके से जो है वो स्कूल कौन कौन सी एक्स्ट्रा हॉलीडेज दे रहे हैं, या ओवरऑल जो स्कूल कैलेंडर में मेंशन होनी चाहिए चीजें, तो वो स्कूल कैलेंडर को प्रिपेयर करवाएंगे प्रिंसिपल। ठीक है, एक, एक आप, एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि प्रिंसिपल बहुत रेयर होगा कि वो खुद कोई काम कर रहे हैं, वो काम करवा रहे हैं, वो लीडरशिप वाले जो रोल में हैं वो लीडर का रोल प्ले कर रहे हैं। सो आपको जहां पे भी दिखेगा वो काम करवाते हुए आपको दिखेंगे। ठीक है, Provision of teaching, clerical and other staff, क्या क्या प्रोविजंस हैं उनके, कैसे वो छुट्टियां ले सकते हैं, कैसे नहीं ले सकते, जो है किस तरीके से उनको काम करना है, तो वो जितने भी प्रोविजंस होंगे, चाहे वो टीचिंग स्टाफ हो, क्लैरिकल स्टाफ हो या अदर नॉन टीचिंग स्टाफ हो। ठीक है, Distribution of work, teaching and administrative. So काम का जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन कौन करेंगे, वो भी प्रिंसिपल करेंगे, क्योंकि बहुत सारे टीचर होते हैं जो एफिशिएंट होते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क में भी। सो, उनका मैनेज करना, किसी किसको टीचिंग जो है, टीचिंग स्टाफ को टीचिंग असाइनमेंट्स जो है वो असाइन करना, एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ को काम देना, तो वो सारा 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 का सारा जो डिस्ट्रीब्यूशन है वर्क का वो भी किसके अंडर होगा, वो प्रिंसिपल का काम होगा। Finalising the school time table, तो स्कूल का टाइम टेबल फाइनलाइज करना, इसमें जो है वो कौन कौन टीचर का अलग से टाइम टेबल आ गया, उसके बाद बच्चों का टाइम टेबल अलग से, सो वो सारी चीजें मैनेज करना, ओवरऑल स्कूल का टाइम टेबल फाइनलाइज करना, वो भी कब होगा, वो एकेडमिक ईयर शुरू होने से पहले ही हो जाएगा। Purchase of necessary equipment, book, supplies, तो जितने भी इक्विपमेंट्स, बुक्स या सप्लाईज की ज़रूरत है, चाहे वो लेबोरेटरी के वर्क में हो या फर्नीचर के वे में हो, तो जितनी भी चीज़ों की ज़रूरत होगी नेसेसरी, तो वो सारी की सारी चीज़ों की परचेज जो है वो ये एकेडमिक ईयर शुरू होने से पहले ही जो है वो फिनिश हो जानी चाहिए, वो काम कंप्लीट हो जाना चाहिए। Completion of admission as many new people as possible. So नए जो बच्चे हैं इंक्लूड होना चाह रहे हैं जो आपके स्कूल में, सो जितने ज़्यादा पॉसिबल हैं, चाहे वो टेस्ट के बेसिस पे हो या चाहे जैसे भी हो, जो स्कूल के रूल्स हैं उस बेसिस पे, सो आप एडमिशन को जो है वो कंप्लीट करेंगे। ये भी कौन ध्यान रखेगा, ये भी प्रिंसिपल का ही काम होगा। Formation of new classes showing the names of pupils of class teacher. So जो नए रजिस्टर्स बनते हैं, नई क्लासेस जो दिखती हैं एडमिशन, क्योंकि अभी शुरू नहीं हुआ है ना, फर्स्ट डे नहीं आया है, बट उससे पहले एडमिशन्स तो होने हैं, तो वो सारी चीजें भी जो है स्कूल किसकी ड्यूटी होगी ध्यान रखना, प्रिंसिपल की होगी कि वो उन सब चीजों को भी फोकस में रखें।
A school administration bulletin may be prepared for the convenience. तो जब हम इसकी बात करते हैं ना एडमिनिस्ट्रेटिंग, एडमिनिस्ट्रेशन बुलेटिन, सो इसमें बाकी चीजें आ जाती हैं कि मान लीजिए किसी टीचर को छुट्टी लेनी है, सो उसके क्या रूल्स होंगे, नए जो टीचर्स हैं जो इंक्लूड होंगे इसमें, जैसे ये है each teacher should be supplied with a copy of bulletin, ताकि जो पुराने टीचर्स हैं उनको वो चीजें रिमाइंड हो जाए, पता हो उन्हें, प्लस जो नए टीचर्स हैं उनको भी सारे रूल्स रेगुलेशंस पता हो। सो वो किस में आएगा, वो एडमिनिस्ट्रेशन बुलेटिन में आएगा कि आप सारे के सारे रूल्स, सारी की सारी चीजें सब किस में मेंशन होगा एडमिनिस्ट्रेशन बुलेटिन में, वो हर एक टीचर को दी जानी चाहिए। ठीक है। It should show the distribution of work of different teachers. So जो ये बुलेटिन होगी एडमिनिस्ट्रेशन बुलेटिन, क्योंकि नाम ही देखिए ना आप एडमिनिस्ट्रेशन बुलेटिन, तो एडमिनिस्ट्रेशन का जो काम है वो आप किसमें डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जो जो अलग अलग टीचर्स हैं, को करिकुलर ड्यूटीज या अलग अलग कमेटीज बनानी है, क्लब्स बनाने हैं, एसोसिएशन बनानी है, या प्रोसीजर क्या है कैजुअल लीव लेने का, तो वो सारी की सारी चीजें जो है वो इस बुलेटिन में मेंशन होंगी। सो ये जो है बिफोर द कमेंसमेंट रहेगा कि एकेडमिक ईयर अभी शुरू नहीं हुआ है, फर्स्ट डे नहीं आया है। ठीक है, अब फर्स्ट डे आ गया तो ड्यूटीज जो है ओपनिंग डे पे क्या रहेंगी, एक ओपनिंग डे जो होगा, फर्स्ट डे जब होगा जिसमें सभी बच्चे आएंगे, प्रिंसिपल उनको जो है ओरिएंटेशन प्रोग्राम रखते हैं ताकि वो अपने स्कूल के बारे में सारी चीजें बता पाएं। तो एटलीस्ट जो वेल प्लान्ड और अच्छे स्कूल्स हैं वहां पे ओरिएंटेशन प्रोग्राम होता है फर्स्ट डे। ठीक है, Opening day must be planned with a great care, meeting with staff related to new problems की बाकी स्टाफ के साथ मीटिंग्स करना कि क्या क्या इश्यूज आ सकते हैं अभी फर्दर, उनको सॉर्ट आउट करना। फिर है principal should meet the students and clarify the day's arrangement of work, तो उस दिन क्या क्या काम रहेगा, तो वही एक तरीके से ओरिएंटेशन प्रोग्राम वहां पे होगा। कुछ एक प्रॉब्लम्स होती हैं जो कि फर्स्ट वीक के दौरान, क्योंकि कई बार होता है आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट किसको क्या लेना है वो तो फर्स्ट डे ही आके बताएंगे ना बच्चे, सो उनको ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हो गया या क्लासेस जो है वो कितने कितने स्टूडेंट्स उनमें होनी चाहिए, तो वो सारी की सारी चीजें जो है एडजस्टमेंट्स जो है वो ओपनिंग डे पे होंगी। तो वो सारी ड्यूटीज भी प्रिंसिपल की रहेंगी कि वो इन सब चीजों को प्लान्ड वे में इंप्लीमेंट करवाने की कोशिश करें। फिर आता है ड्यूटीज थ्रू आउट द ईयर, तो थ्रू आउट द ईयर बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, उनमें से कुछ एक है वन और two weeks preliminary work should would settle the major issues, यानी कि अब स्कूल, आज स्कूल शुरू हुआ है, सो एक दो हफ्ते की जो चीजें हैं या टाइम टेबल है या वर्क प्लान है वो सारा का सारा रेडी होना चाहिए। इससे आपको इश्यूज जो है वो बहुत कम आएंगे, क्योंकि जो ऑन द स्पॉट प्रॉब्लम्स आएंगी उनको आप उस टाइम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, जो प्री प्लान्ड चीजें आप कर सकते हैं वो आप ऑलरेडी करके रखेंगे। After this, principal has to supervise the program, organize guidance services, arrange medical examination of children. So ये वो सारी की सारी चीजें हैं जो throughout the year principal ध्यान रखते हैं। सुपरवाइज करेंगे प्रोग्राम को क्योंकि मेजर काम जो है उनका वही सुपरविजन का है। ऑर्गेनाइज करेंगे गाइडेंस सर्विसेज की कैसे जो है बच्चों को, चाहे वो करियर से रिलेटेड गाइडेंस हो चाहे वो पर्सनल गाइडेंस हो, सो वो गाइडेंस सर्विसेज इंक्लूड करेंगे। जब हम गाइडेंस और काउंसलिंग की बात करेंगे सो उस टाइम पे आपको पता चलेगा कि गाइडेंस भी बहुत तरीके की होती है और अलग अलग लोगों के जो नजरिया है उसमें अलग अलग मतलब होता है गाइडेंस का, तो वो सारी चीजें हम गाइडेंस एंड काउंसलिंग पढ़ते टाइम पढ़ेंगे डिटेल में। सो वो ऑर्गेनाइज करवाना गाइडेंस सर्विसेज को, वो भी किसका काम है, Principal का है। मेडिकल एग्जामिनेशन बच्चों का करवाते रहना बीच बीच में रेगुलरिटी के साथ, तो उससे क्या होगा कि आपको पता चलता रहेगा कि उनकी जो हेल्थ है, हेल्थ गाइडेंस से उनका क्या जो है वो इश्यू चल रहे हैं, या मालन्यूट्रिशन जो है उसका शिकार तो नहीं हो रहे हैं बच्चे। सो क्या क्या इश्यूज हैं हेल्थ वाइज, वो भी आप प्रॉपर चेकअप करवाते रहेंगे। Check the evaluation program, send internal assessment marks, inform parents regarding deficiencies and achievements of their children. So ये सारा का सारा काम कौन करेंगे, Principal करेंगे throughout the year. He has to administer the entire program of the school through his personal supervision and direction. तो वो सारा का सारा एडमिनिस्ट्रेशन का काम, सुपरविजन का काम कौन करेगा, Principal करेंगे, वही डायरेक्ट करेंगे स्कूल को, क्योंकि हमने फर्स्ट स्लाइड में पढ़ा था कि जैसा Principal चाहते हैं, जैसी उनकी पर्सनालिटी है, उनकी कॉम्पिटेंसी है, उसी बेसिस पे स्कूल जो है वो इफेक्टिवली चल रहा है या नहीं चल रहा वो हमें पता चलेगा। सो पर्सनल सुपरविजन और पर्सनल गाइडेंस, पर्सनल डायरेक्शन जो है Principal वो वहां पे देंगे। He should reach before the regular work begins and inspect the sanitary arrangement of the campus, attend the school assembly. So ये वो सारे के सारे रेगुलरिटी वाले काम है, रोजमर्रा के जो काम है ना Principal के, कि वो स्कूल में सबसे पहले आए, सबसे लास्ट में जाएं, कैंपस जो है उसकी सैनिटरी का अरेंजमेंट, या जो है स्कूल असेंबली को देखें वहां पे किस तरीके से स्कूल चल रहा है, या ऑफिस वर्क क्या क्या करना है, सुपरवाइज करना करिकुलर को, करिकुलर एक्टिविटीज को, पेरेंट्स या विजिटर्स आते हैं तो उनसे मीटिंग करना, और लास्ट में फिर वो जाएंगे स्कूल से घर। सो ओवरऑल क्या है कि Principal का काम अरेंजमेंट्स देखने का है, Principal का काम एडमिनिस्ट्रेशन का है, मैनेजमेंट का है। सो वो फिर जरूरी हो जाता है कि आप सबसे पहले आएं और सबसे लास्ट में जाएं, क्योंकि आपको सब चीजें मैनेज करनी है। ठीक है जी, ये थ्रू आउट द ईयर की बात हो गई। अब आ जाएगा लास्ट में जो क्लोजिंग होता है ना स्कूल का, उस टाइम की बात हो रही है, क्लोजिंग डे की बात नहीं हो रही है फिलहाल, क्लोजिंग से पहले यानी एंड टर्म जो होगी स्कूल की, जब जब Principal क्या करेंगे, फाइनल एग्जामिनेशन जो है उनकी सेटिंग चेक करेंगे, क्वेश्चन पेपर प्रिंट हो रखे हैं यानी वो चेक करेंगे, इवेल्युएशन कैसे हो रहा है आंसर शीट्स का उसके बाद एग्जाम्स के बाद। सो, क्योंकि लास्ट में जब डिक्लेयर हो जाएगा रिजल्ट तब होगा ना स्कूल एंड, तो, तो जो एग्जाम्स शुरू होते हैं उस टाइम पे जो चीजें हैं वो सारी की सारी अरेंज करना भी क्या है, एक ड्यूटी हो गई ड्यूरिंग क्या है क्लोजिंग अ स्कूल ईयर। ठीक है जी। Completion of pupils cumulative records data on which they are to be submitted to parents for information. So सारा का सारा रिकॉर्ड जो कि पेरेंट्स को भी सबमिट होना है, लास्ट में रिपोर्ट कार्ड भी पेरेंट्स को मिलना है। सो वो सारी चीजें कंप्लीट करना, उस वो कंप्लीट हो रही है या नहीं, सो वो कंप्लीट करवाना किसका काम है, Principal का काम है। ठीक है जी। फिर है announcement of next year's text books to pupil, क्योंकि कई बच्चे होते हैं, अगर आपने ध्यान दिया हो, जो कि स्कूल शुरू होने से पहले ही या तो वो ट्यूशन लगवा लेते हैं या वो खुद सेल्फ स्टडी करके वो ओवरऑल जो है सिलेबस क्या है, चीजें कैसे पढ़ी जाएंगी, कैसे पढ़ना है, सो वो सारी चीजें वो पहले ही अरेंज कर लेते हैं। तो वो कैसे होगा जब टेक्स्ट बुक्स जो है वो अनाउंस हो जाएंगी नेक्स्ट ईयर के लिए।
The issue of school leaving certificates to pupils desiring to leave the school before the closure of the year. So last में जब स्कूल बंद होगा उससे पहले, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो डिसाइड कर लेते हैं नेक्स्ट ईयर जो है स्कूल चेंज करना है, सो वो स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट का काम जो है वो भी स्कूल ईयर कंप्लीट होने से पहले के काम में ही इंक्लूडेड होगा। एनुअल रिपोर्ट जो है वो स्कूल में सबमिट कौन करेंगे, प्रिंसिपल जो है वो annual report, closing of the year, वो सारी चीजों का ध्यान कौन रखेंगे, प्रिंसिपल रखेंगे। ठीक है जी, ये जनरल हो गए। अब हम स्पेसिफिक ड्यूटीज की बात कर लेते हैं, जिसमें हमने सबसे पहला बात की थी सुपरविजन की। तो सुपरविजन के जितने भी आपको दिख रहा है कि क्या-क्या चीजों में सुपरविजन की जरूरत है, ऑब्वियसली हमें पता है जब प्रिंसिपल की बात करेंगे, स्कूल मैनेजमेंट की बात करेंगे, तो बहुत सारे एरियाज जो है वो, बहुत सारे एस्पेक्ट्स जो है वहां आ जाएंगे जहां पे प्रिंसिपल की सुपरविजन की जरूरत पड़ेगी, तो वो सारे के सारे इसमें इंक्लूड होंगे। ऑल्दो मैंने बुक्स वगैरह से कलेक्ट करके सारे जो है पॉइंट्स इंक्लूड करने की कोशिश की है। अगर आपको कुछ नया पॉइंट ध्यान में आता है कि हाँ यहाँ भी तो प्रिंसिपल सुपरवाइज करते हैं, सो वो पॉइंट भी आप मेंशन कर सकते हैं। Supervision of instructions, curriculum development, improvement, इस चीज को सुपरवाइज करना। प्रोग्राम्स जो इवैल्यूएशन के हैं, क्योंकि आपने इंप्लीमेंट करवाया है, डेवलपमेंट जो हो रही है चीजें, उनको इवैल्यूएट तो करना पड़ेगा। फिर करिकुलर, को करिकुलर प्रोग्राम्स को सुपरवाइज करना। हॉस्टल, अगर आप के स्कूल में जो है वो ये हॉस्टल की या छात्रावास की, या छात्रावास बोल दीजिए, सो उसकी अगर एप्लीकेबिलिटी है या वो वहाँ पे है अवेलेबल, सो उसका सुपरवाइज, उसको सुपरवाइज करना। Registration work, accounts, general setup, तो हर चीज को सुपरवाइज करना किसके अंडर आ गया, प्रिंसिपल की स्पेसिफिक ड्यूटी में आ गया। प्रिंसिपल की ड्यूटी टीचिंग की भी है अगर देखा जाए तो। सो, वैसे तो कोई एक्सपेक्ट नहीं करता कि प्रिंसिपल जो है वो एक्सपर्ट होना चाहिए किसी सब्जेक्ट में, लेकिन प्रिंसिपल को फिर भी एक या दो सब्जेक्ट्स में जो है क्या होना चाहिए, एक्सपर्ट होना चाहिए, और एटलीस्ट जो है एक या दो सब्जेक्ट उनको पढ़ाने चाहिए। दो या तीन पीरियड उनको क्लास में, ओवरऑल स्कूल में पूरे दिन में जो है उनको दो या तीन लेक्चर्स लेने चाहिए, ये माना जाता है। ठीक है, सो अगर देखा जाए तो काम मेजर एडमिनिस्ट्रेशन का है, बट सबसे पहले वो एक टीचर हैं। ठीक है, तो उस बेसिस पे हम बोल रहे हैं कि उनकी स्पेसिफिक ड्यूटी टीचिंग की है, सो उसके लिए वो फर्स्ट एक टीचर है, उसके बाद वो प्रिंसिपल है, राइट। सो उस बेसिस पे सो वो ये नहीं होना चाहिए कि बिल्कुल जो है टीचिंग के काम से आप बिल्कुल ही दूर हो जाओ और आपको अपने सब्जेक्ट पे पकड़ भी ना रहे। सो वो एक या दो सब्जेक्ट में जो एक्सपर्ट है प्रिंसिपल, वो सब्जेक्ट की क्लासेस उनको लेनी चाहिए। मैनेजमेंट का काम रहेगा स्कूल प्लांट मैनेजमेंट, इक्विपमेंट या सप्लाई को मैनेज करना, फिर जो है स्कूल बिजनेस को मैनेज करना, फाइनेंशियल चीज़ों को मैनेज करना, तो वो सारी की सारी चीज़ें जो है वो मैनेजमेंट में आ जाती हैं। स्कूल प्लांट मैनेजमेंट की अगर हम बात करें तो प्रिंसिपल की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है कि प्लानिंग करना चीज़ों को, फिर इंप्लीमेंट करवाना, कैसे मैनेज हो रही है वो देखना। सो वो ओवरऑल जो एडमिनिस्ट्रेशन का काम है वो हम मैनेजमेंट के काम में लेके चलते हैं। उसके अंदर फर्दर पॉइंट्स हो सकते हैं plant utilisation, equipping the school plant, maintenance of school plant, operation of school plant, keeping school plant tidy, clean रखवाना, अरेंजमेंट्स, सो वो सारे की सारी चीजें जो है मैनेज करना वो किसका है, प्रिंसिपल का काम है।
इक्विपमेंट और सप्लाई मैनेजमेंट की अगर बात करें तो उसमें भी बहुत ज़्यादा केयरफुल प्लानिंग की ज़रूरत पड़ेगी और वो कौन करेंगे, वो प्रिंसिपल करेंगे। उन चीज़ों को मैनेज कौन करवाएंगे, प्रिंसिपल करवाएंगे। क्योंकि कई बार होता है कि जो लैब्स हैं इलेवन ट्वेल्थ के लिए या नाइन टू ट्वेल्थ के लिए जो लैब्स होती हैं, एक्सपेरिमेंटल लैब्स, चाहे वो केमिस्ट्री लैब हो, बायोलॉजी या फिजिक्स लैब, तो वहाँ पे क्या है, सप्लाई की ज़रूरत पड़ती है, आपको इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, कंप्यूटर लैब में कंप्यूटर्स की ज़रूरत पड़ती है। सो वो सारी की सारी चीज़ों को कौन मैनेज करेगा, प्रिंसिपल मैनेज करेगा, प्लान करेंगे उनको अच्छे से। सो वो सारी चीजें भी मैनेजमेंट का स्पेसिफिक काम किसका हो गया, प्रिंसिपल का हो गया। स्कूल बिजनेस मैनेजमेंट की अगर हम बात करें तो वो अकाउंटिंग का जो, क्योंकि स्कूल बिजनेस वर्ड आ गया ना, तो वो सारी अकाउंटिंग की जो चीजें हैं, चाहे वो इंटरनल हो या बजट फाइनेंस हो या स्कूल का ऑफिस मैनेजमेंट हो या आइटम्स की मैनेजमेंट हो, वो सारी की सारी किसकी रहेंगी, प्रिंसिपल की रहेंगी। Different office task must be provided for but not by principal himself. So बहुत सारे काम होते हैं जो प्रिंसिपल खुद जो है उनको सुपरवाइज भी शायद ना करें, बट वो उनके अंडर हो रहे हैं, उनके सिग्नेचर के अंडर हो रहे हैं। सो हम मान के चलते हैं कि वो सारे के सारे उनकी देख रेख में चीजें हो रही हैं। इंटरनल अकाउंटिंग की अगर डिटेल में बात करेंगे तो बजट प्रिपेयर करना, रिकॉर्डिंग रिसीट्स, यानी जैसे फी रिसीट होती है या सैलरी की रिसीट्स होती है, तो वो सारे की सारी चीजें जो है उनको उनका रिकॉर्ड रखना, क्रेडिट, तो ये ओवरऑल क्या है कि हमें हर चीज का रिकॉर्ड रखना है और उस रिकॉर्ड को हम इंटरनल अकाउंटिंग बोल रहे हैं जब हम फाइनेंशियल चीजों की बात कर रहे हैं। स्पेसिफिक ड्यूटीज में फर्दर स्पेशल सर्विसेज आ जाती हैं, जिसमें हेल्थ सर्विसेज, जैसे हमने बात की थी कि वो अरेंजमेंट्स करेंगे रेगुलर जो है मेडिकल इंस्पेक्शन हो सके स्टूडेंट्स का, या हो सकता है टीचर्स को भी हम इसमें इंक्लूड कर लें कि उनका भी रेगुलर इंस्पेक्शन हो। हेल्थ जो है उनको, उनकी हेल्थ को भी तो प्रायोरिटी मिलनी चाहिए ना। School guidance services, free supply of mid day meal, school uniform, text books, तो इन सब चीज़ों को भी मैनेज करना किसका काम है, प्रिंसिपल का। रिगार्डिंग school records, तो school records जब वर्ड आता है तो बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड हो जाती हैं। सो, पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि ऑब्जेक्टिव क्या है स्कूल रिकॉर्ड का, कि ज़रूरत क्यों है, ठीक है। So it helps in functioning of school activities. Obviously हमारे पास जब अलग अलग तरीके की इंफॉर्मेशन होगी, डाटा कलेक्शन होगा, चाहे वो स्कूल का टाइम टेबल हो, टीचर का अटेंडेंस रजिस्टर हो, बच्चों के जो है जो स्टूडेंट्स हैं उनका अटेंडेंस रजिस्टर हो, सो वो सारी चीजें जो है वो एक प्रॉपर फंक्शनिंग में जो है वो स्कूल की फंक्शनिंग में हेल्प करती हैं, इसलिए school records की जरूरत पड़ती है। It helps in the inspection of management committee. Management committee तो वहां पे रोज नहीं बैठी रहती, वो तो टाइम टू टाइम आके रेगुलर जो है वो चेक करते हैं चीजों को, तो उसके लिए वो चेक कर सके कैसे चल रहा है स्कूल, कैसे जो है रिकॉर्ड्स मेंटेन हो रहे हैं, उसके लिए फिर स्कूल रिकॉर्ड्स का होना तो जरूरी है ना। सो मैनेजमेंट कमेटी और जा और या जो अदर बॉडीज हैं स्कूल की एक्टिविटीज जो वो एक्टिविटीज में हेल्प करती हैं या एक्टिविटीज के लिए डिसीजन लेती है, जैसे एसएमसी है स्कूल मैनेजमेंट कमेटी, या एसडीएम एसएमडीसी है, सो वो सारी की सारी इंस्पेक्शन के लिए जब आएंगे तो चेक क्या करेंगे, स्कूल रिकॉर्ड चेक करेंगे, तो उसके लिए स्कूल रिकॉर्ड का होना जरूरी है।
It maintains the examination results. Obviously जब आप स्कूल रिकॉर्ड रखेंगे तभी तो उसी में तो आ गया ना एग्जामिनेशन का रिजल्ट। फिर है it maintains the functional aspects, जैसे स्टूडेंट्स की फीस है, टीचर की सैलरी है, बिल्डिंग फंड्स हैं, तो वो सारे के सारे फंड्स जो हैं वो एक तरीके से आपको सेट हो, आपको पता हो, क्योंकि हो सकता है एडमिनिस्ट्रेशन स्टाफ जो है वो चेंज हो जाए, सो वो चीज़ें तो आपके पास होनी चाहिए, इन्फॉर्मेशन जो है कंप्लीट वो आपके पास होनी चाहिए, उसके लिए आपको स्कूल रिकॉर्ड्स की जरूरत पड़ेगी। It maintains grant and aid records, income and expenditure. It helps in developing a plan for educational development. तो आपके पास जब सारा का सारा रिकॉर्ड होगा, इंफॉर्मेशन होगी, उसी बेसिस पे आप चीजों को प्लान करेंगे। सो, ये तो पता चल गया कि जरूरत तो बहुत है उन्हें, हमें स्कूल रिकॉर्ड्स की, और ऑब्जेक्टिव्स जो है वो हमने देख लिए हैं। स्कूल रिकॉर्ड्स कितने टाइप के होते हैं, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। सो ब्रॉड क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें, अगर आप बुक्स स्पेसिफिकली जो educational management की बुक्स हैं उनको उठा के देखेंगे, सो आपको ये हेडिंग्स के अंडर जो है वो स्कूल रिकॉर्ड्स मिल जाएंगे। Educational records, general records, financial records, equipment या फर्नीचर रिकॉर्ड्स या कॉरेस्पॉन्डेंस रिकॉर्ड्स। अब इनके अंदर और क्या-क्या चीजें इंक्लूड होती हैं, जैसे एजुकेशनल रिकॉर्ड्स है, उसमें टीचर का अटेंडेंस रजिस्टर, ये सारे के सारे रजिस्टर्स जो है वो वहां पे एजुकेशनल रिकॉर्ड्स में इंक्लूडेड होंगे। स्टूडेंट का attendance register, class wise time table, teacher wise time table, enrolment register, student का जो प्रोग्रेस रिपोर्ट होती है वो, ट्रांसफर सर्टिफिकेट का जो रजिस्टर है कि किन किन बच्चों ने यहाँ से ट्रांसफर लिया है, मार्क्स का जो रजिस्टर है कि कितने टेस्ट हुए, कितने मार्क्स आए, सो वो सारे की सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो एजुकेशनल रिकॉर्ड्स के अंडर आएगी। जनरल रिकॉर्ड्स की बात करें तो स्कूल का कैलेंडर जनरल रिकॉर्ड में आएगा, लॉग बुक जो है वो आएगी, क्योंकि लॉग बुक में क्या होता है, कई बार होता है कि एक जो ऑर्डर बुक भी होती है इनफैक्ट, जिसमें प्रिंसिपल जो है वो ऑर्डर रिलीज करते हैं कि टीचर्स को मान लीजिए आज कोई मीटिंग है और रुकना है, तो वो ऑर्डर बुक में या लॉग बुक में इंक्लूडेड होगा। विजिटर्स बुक जहाँ पे विजिटर्स की लिस्ट रहेगी कि किस किस ने स्कूल में जो है वो स्कूल में आना जाना हुआ। सर्विस बुक रहेगी, building loan aid register, geo records, circulars of authorities, leave register, co curricular activity का रजिस्टर, एनसीसी रिकॉर्ड्स, एनएसएस रिकॉर्ड्स, तो वो सारे के सारे जनरल रिकॉर्ड्स में मेंशन होंगे। ये सारे के सारे रजिस्टर्स या ये सारे के सारे जो चीजें हैं वो जनरल रिकॉर्ड्स में आएंगी। फाइनेंशियल रिकॉर्ड में क्या क्या आ जाएगा, स्टूडेंट्स की फीस रजिस्टर, कैश बुक आ जाएगी, टीचर्स का जो सैलरी रजिस्टर है, डोनेशन रजिस्टर है कि स्कूल को कितना डोनेशन मिल रहा है, contingency register, bill register, provident fund का रजिस्टर और स्कॉलरशिप रजिस्टर। तो ये सारी चीजें किसमें आ गई, फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स में। अगर इक्विपमेंट रिकॉर्ड्स की बात करें तो इक्विपमेंट में फर्नीचर आ गए, स्कूल की प्रॉपर्टी का रजिस्टर हो गया, हॉस्टल की प्रॉपर्टी अलग से जो है रजिस्टर होता है उसका, लाइब्रेरी की प्रॉपर्टी, लेबोरेटरी इक्विपमेंट, चाहे वो फिजिक्स, अब इसमें भी फर्दर और रजिस्टर आ सकते हैं कि फिजिक्स के जो इक्विपमेंट्स आए हैं या केमिस्ट्री लैब के लिए इक्विपमेंट्स हैं, बायोलॉजी लैब के लिए जो चार्ट्स हैं, इक्विपमेंट्स हैं, फिर है गेम्स एंड स्पोर्ट्स का इक्विपमेंट का जो रजिस्टर है, उसके अलावा मिसलेनियस इक्विपमेंट रजिस्टर जिसमें बाकी चीजें जो यहाँ से छूट गई हों वो चीजें इंक्लूडिंग इंक्लूड रहेंगी। कॉरेस्पॉन्डेंस रजिस्टर की बात करें तो from and to register, peon book जो होती है, फिर है correspondence made with education department या council of education, state and director directorate correspondence, तो ये सारे के सारे जो है वो मैनेजमेंट लेवल पे जो अलग तरीके के रजिस्टर्स रहेंगे या ट्रस्टीज के, डायरेक्टर बोर्ड के जो रजिस्टर्स रहेंगे वो यहाँ रहेंगे। क्वालिटीज एक बार देख लेते हैं हम लास्ट की। अब ये सारी चीजें हमने पढ़ ली कि प्रिंसिपल की जो है क्या-क्या काम है। अब प्रिंसिपल की क्या-क्या क्वालिटीज होनी चाहिए एक अच्छे प्रिंसिपल की या एक अच्छे हेड टीचर की, वो हम देख लेते हैं। साउंड एजुकेशनल फिलोसफी, क्योंकि स्कूल की जो स्कूल चल रहा है, जो स्कूल की इफेक्टिव रनिंग होगी वो किसके ऊपर बेस्ड होगी, वो प्रिंसिपल की थिंकिंग पे, प्रिंसिपल की फिलोसफी पे बेस्ड होगी कि कैसे स्कूल जो है वो रन करना है। सो एक अच्छी एजुकेशनल फिलोसफी उनकी होनी चाहिए। हाई स्कॉलरशिप, यानी कि वो पढ़ने में या जो टीचिंग है पढ़ाने में वो उसमें अच्छे होने चाहिए। उनके पास जो है वो एक एलिजिबिलिटी होनी चाहिए जो प्रिंसिपल के लिए हो कि उन्होंने मैनेजमेंट में कुछ चीजें की हों, क्योंकि मेजर काम उनका मैनेजमेंट का रहेगा। एडिक्वेट प्रोफेशनल ट्रेनिंग उनकी रहनी चाहिए। जैसे अगर आपको पता हो तो जब M.Ed करते हैं हम B.Ed के बाद, मास्टर्स इन education, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हमें सिखाई जाती हैं कि किस तरीके से वो जो सिलेबस हम पढ़ते हैं, जो करिकुलम होता है, उसमें मैनेजमेंट से रिलेटेड ज़्यादा चीज़ें होती हैं कि आप कैसे मैनेज करेंगे। सो, वो जो है प्रिंसिपल के लिए ज़रूरी हो जाता है। प्रोफिशिएंसी इन ह्यूमन रिलेशन, कि आप कैसे बात करेंगे, किससे कैसे रिलेशंस जो है वो कॉर्डियल रिलेशंस मैनेज करने हैं, सो वो सारी चीज़ों में प्रोफिशिएंट होना चाहिए एक principal. Good physical, mental and emotional health, क्योंकि अगर वो खुद ठीक होंगे तभी वो बाकी चीज़ें ठीक से चला पाएंगे। क्वालिटीज ऑफ पर्सनालिटी, क्योंकि एक ओरा होता है, एक पर्सनालिटी होती है, सो वो एक अच्छी होनी चाहिए ताकि जो है वो एक रिस्पेक्ट जो है वो आपको देखते ही अंदर से ऑटोमेटिकली आए। सो वो पर्सनालिटी डेवलप करनी चाहिए प्रिंसिपल को या हेड टीचर को अपनी। सो ये सारी क्वालिटीज होनी चाहिए, सारे के सारे जो है वो आ, क्या क्या काम रहते हैं प्रिंसिपल के, क्या रोल रहता है, वो हम डिटेल में बात कर चुके हैं। अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत या कुछ चीज़ नहीं समझ आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। This was all about today. Thank you so much for watching.